नमस्कार आप देख रहे हैं खबर फास सवाल आपका लेकर हाजर हूँ मैं पूजा सच्टेवा बेरोजगारी किसी भी राज्ये के लिए सबसे बड़ा मुद्दा होती है हर प्रदेश का युवा उम्मीद करता है कि सरकार किसी की भी आए लेकिन प्रदेश में बेरोजगार पर काम होगा और युवाओं को रोजगार मिलेगा सरकार किसी की भी हो अपने प्रदेश के युवाओं को रोजगार प्रदान कराना सबसे बड़ी चुनौती रहती है और कोरोना काल ने इन चुनौतियों को दो गुना कर दिया कई लोगों ने अपना रोजगार खो दिया कई लोग बेरोजगार हुए, सरकार से युवा उमीद लगाए बैठे थे कि सरकार उन्हें रोजगार देने के लिए कुछ नई प्लांस लेकर आएगी, नई भरतियां होंगी, लेकिन हर्याना के बेरोजगार युवाओं को बड़ा जटका मिला है, क्योंकि सरकार ने कई भर भरतियों को रद कर दिया है, आज सवाल आपका में दो खास महमान, एक्सपर्ट्स मेरे साथ जुड़ेंगे, उन से इसी मुद्दे को लेकर होगी चड़चा. हर्याना कर्मचारी चयन आयोग ने PGT संस्कृत के 626 पदों की भरति रद्ध कर दी, PGT संस्कृत के 626 पदों के लिए साल 2015 में परिक्षा हुई थी, इसका परिणाम एक जनवरी 2019 को आया, 523 PGT संस्कृत अभ्यर्थियों को पास खोशित किया गया, लेकिन एक साल से ज्यादा समय बीतने के बाद भी परिक्षा में पास अभ्यर्थियों की जॉइनिंग तक नहीं करवाई गई, और पुरानी भरती प्रक्रिया को रद्ध कर दिया गया, नए सीरे से 534 PGT संस्कृत पदों के लिए आवेदन भी मांग लिए, इसके बाद अब जुलाई 2015 में निकाली गई, TGT अंग्रेजी के 1035 पदों की भरती रद्ध कर दी गई है, HSSC ने स्टाफ नर्स, लाप टेक्नीशन, MPHW की परिक्षा को भी स्थकित कर दि गई थी, 4 मई 2020 से भरती होनी थी, लेकिन कोरोना के कारण मई में आर्मी की भरती को टाल दिया गया, अब 23 से लेकर के 28 परवरी 2021 में भरती की जानी थी, लेकिन अब इस भरती को कैंसल कर दिया गया है, रद कर दिया गया है, प्रदेश के बिजली निगमों में 154 SGO के पदो पर भरती के परिणाम जारी किये गए, जिसमें 78 पदों और दूसरे राज्यों के युवा चायनित हूए है, आप समझ सकते हैं, इस चीज को कि सामान्ने वर्ग के लिए 99 पदों में से 77 पर दूसरे राज्यों के युवाओं का चायन हुआ, यानि कि हर्याना के युवा, सि 75 फीसदी आरक्षन देने की बात कही थी। अभेच ओटाला ने इस पर निशाना साधा है सरकार से सवाल किया है कि क्या नौकरी में 75 फीसदी आरक्षन की बात प्रदेश से बाहर के लोगों के लिए की गई थी। कॉंग्रेस के राष्टे महासचिव रंदीप सुर्जेवाला ने कहा है कि टीजीटी अंग्रेजी के 1035 पदों का विज्यापन वापस ले करके हर्याना सरकार का युवा विरोधी चहरा फिर से बेनकाब हुआ सरकार ना तो रोजगार दे रही है और ना ही बेरोजगारी भत्ता राज्यसबा सांसर दिपंदर हुड़ा का कहना है कि कोरो ना काल से पहले भी हर्याना के युवा 28 पीसदी बेरोजगारी धर को जेल रहे थे ऐसे में कई सवाल है जिन पर आज चर्चा होगी सबसे पहले आज के सवाल में आपको बता देती हूं बीजे प्योर कॉंग्रेस के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ेंगे सवाल उनसे किये लोगुनी हो गई कोरोना काल की वजह से रोजगार देने पर सरकार का ब्लूप्रिंट क्या है आगे कैसे समस्याओं का हल हो 75 पीसदी आरक्षन देने का दावा कितना सफ़र जबात का जिकर अपसे कुछ देर पहले मैं कर रही थी कुछ नंबर आपकी टेलिविजन स्क्रीन इन पर फ्लाश हो रहे हैं नंबर्स पर कॉल करके आप अपने सवाल पूछ सकते हैं अपनी राय आप दे सकते हैं आपके मन में बेरोजगारी को लेकर के युवाओं को लेकर के अपने मन में कोई भी सवाल हो इन नंबर्स पर कॉल करके आप सीधा डारेक्ट बात कर सकते है बीजेपी और कॉंग्रेस के जो प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ेंगे और सीधे सवाल आप उनसे कर सकते हैं परामर्श अगर आप कोई देना चाहें तो वो भी इन नंबर्स पर कॉल करके आप दे सकते हैं दो मेहमान आज इस चर्चा हमें मेरे साथ जुड़ेंगे बीजेपी के प्रवक्ता है भगवत दयाल शर्मा कॉंग्रेस के प्रवक्ता है राय सिंग गुर्जर भगवन दयाल शर्मा अपसे कुछी देर में हमारे साथ होंगे राय सिंग गुर्जर जी हमारे साथ जुड़ ग प्रतिक्रिया इस पर उसके बाद में भगवज दयाल जी के पास जाओंगे पूजा जी हर्याना प्रदेश में हर्याना की जो प्रक्राइब और दुस्थांटी की सर्कार है इन्हों ने हर मुद्ध पर हर मौचे पर प्रदेश के हरनागरी के साथ बद्दा मयाद किया है और जहां तक आपका जो आज का मुद्ध है किस प्रकार से इन्होंने करमचारीत जैन आयोग के पेले पार्देश के युवाओं के साथ जो प्रश्ट आश्रण के सारे तरीके बनाकर उनका वविश्या पड़कों पर ला दिया है ऐसी सरकार को जा यूँआ माफ करेंगे जा क्रम्चारी चेहन आयोग अपनी नातानियों के लिए माफी माफी मांगेगी किस परतार के वाजे थी थेनों में देखिए आज करम्चारी चेहन आयोग वर्ष्ट आजण के सारी स्क्राइब बढ़ा चुका है पर इसका भी जवाब दीजेगा और इस बात का भी जवाब दीजिए ऐसे कैसे चलेगा सर भरतिया रद कर दी जा रही है युवा उम्मीद लगा करके बैठे हैं कि आप उनको रोजगार देंगे उनकी युवाओं पर इस तरीके से पानी फेरा जा रहा है ऐसे कैसे चलेगा सर जी बात इन्होंने बोली है वो इनको मुझे लगता है पर समकी पूरी जानगारी नहीं है जो बात करने बात है तो इसमें कोई दनली वाली बात नहीं है असल में मैं वकील भी हूं करवक्ता के साथ आइपूट में तो बहुत से लोग जो लोग इसी के जो नंबर कम रह जाते हैं वो को कोड़ में चले जाते हैं इसे पीजीटी संस्किर्ट का मामगा था लोग मेरिट वाले केंजिएट से वो हाई कोड़ में चले गए हैं तो सिंगल बैंच में कहीं साल चला उसके बाद फिर डिविजिन बैंच में और वहां भी डेट पर डेट कलती रहती हैं आपको पता कोड़ में चले जाता है कि ताजी के लंबी लंबी पड़ती हैं उस वज़े से बहुत प्रिकत थी सरकार ने ये पीच का रस्ता ने करते हुए कि उस जो जिस बरती में खामिया कुछ रहे गए जिसमें इसकी एड़िटाइजमेंट में जिसकी का मामला था उसमें उड़ा स संसक Phoenix की मुण विद्वान होते हैं, उनको बहार करने dura हैं उसको कहा दिया कि सास्त्री वाले मानगें , वो लोग पर ने चले गए , is zen सास्त्री नहीं मानगें, इस नहीं को सास्त्री है , वह बेसिक सर्थ शेम भीद्वान हैं। तो कॉर्ट ने कहा इंको आप सामील पिर तो लोग मेरिट वाली लोग थे जिनकी मेरिट लो थी उनको लगा कि आप बाहर हो जाएंगे वो कोर्ट में चलेगे तो यह कई साल से केश तरला था तो इसलिए उस विग्यापन को ही जो कि उड़ा साब की ताइम में निकलना था उसका वापिश देया और नए सीरे से पंदरा मारच रखियत इसमें एदाम होगा और इदाम की पीस पेर मेरिट के मैं आपसे और भी सवाल करते हूं भगवत दयाल जी दर्शक मेरे साथ जोड़ रहे हैं सबसे पहले उनके सवाल ले ले लेते हैं सुमित हिसार से सुमित जी स्वागत है आपका पूछी अपना स सब्सक्राइब करतार सिंग जजर से करतार जी स्वागत है नमस्कार बात कर रहे हैं जो यह बात कर रहे हैं बीजेपी के परवत्ता या बीजेपी की सरकार ना जो बेरज़गारी बहता है सारी वर्तिया कैंचल कर रहे हैं जब कहीं बेरोज़गारी कार उसका नाम आता है जो करोना काल का कहते हैं करोना काल में आम लोगों ने कितना पैसा सरकार को दिया मोजी सरकार को संटर में दिया या खटर सरकार को दिया सारी वर्तिया कैंचल कर रहे हैं बेरोज़गारी य यह जो करोना की आज़े शुक्रिया सर आपका जुड़े आप अमारे साथ अपनी राइस आज़ा की एक और दर्शक रहुतक से विजे विजे जी स्वागत है आपका हुलो नमस्कार मैं नमस्कार मैं मैं कॉंग्रेस के परोगता से स्वाल पुसना चाहता हूं कि यह जो दिन पर दिन पर किया रहा दो रही है कि अगर यह सब अगलत तरीके से बुपंदर लगाई है तो पिर बिजे पी से कर वुपंदर रुगदा जेल में क्यों नहीं डाल रही है आपका शुक्री आप हमारे साथ जुड़े हो सवाल किया राइसिंग जी बताइए कि पिछले सरकार की नाकामी है क्या जिसका बुक्तान अभ्यूवा कर रहे हैं मेरे मिस्टर को पूरा ज्यान होना चाहिए ये कोई आम रेक्षी का सवाल नहीं ये भाज़ता के प्रवक्ता के रूप में जो बात रखती है मिस्टर नहीं आप इसका देखिए पूरी आवाज नहीं आई मैं ये समझ पाया कि पॉल पॉल रही है अब मेरे पावाज जुड़े थे हमारे साथ उनका सवाल था ये आप जवाब दीजे उनका है आप अपने आप से सवाल किया गया अप उस सवाल का जवाब दीजे भगवद आजी भी देंगे तमाम सवालों के जवाब पहले सवाल का जवाब दीजिए कि क्या पिछली सरकार की नाकामी का परिणाम भुगत रहे हैं क्या युवा बुलकुल नहीं ये खच्टर और घुसंद की सरकार की नलाइकी का परिणान है 2015 में ये बर्ति प्रूणी ती और किस तरकार से इस इस कर्षी के साले इनियम सबसे पहले जवाब दीजी आप इनका जो उट्डाजी की टाइम में ट्राइट लगे वो सुप्रीम कोट ने उनको निरस्ट की पारती उसका हम्याजार लोग भूत रहे हैं हमारे लिए हमारी सरकार की बर्ती जिसके स्केमें स्लेक्शन होगी वो कोट ने उए क्योंकि वह पेर पर दी हैं वह लोग दोक परिखिल और हम दोक्ती हैं आप अपनी फिरफ पकवार्वार्व करके तें हो अजयान तो अपने गयर कारूई तो आपके इस प्रकाश के प्रपन है उनको चुपाने के विए उनको जन्ता ना संपाई इसलिए सिर्फ जिदाना प्रदेश जानता है पूरा समाज है और विश्चे स्क्राईया प्रदेश मुझे एक बात का जवाब दीजिए भगवदयाल जी मेरा सवाल एक आपसे है भगवदयाल जी एक सवाल मेरा आपसे है मैं रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज एक एक करके बात रखिए आप पॉन लाइन पर जुड़े हुए हैं दर्शक समझ नहीं पाएंगे एक एक करके प बहुत जरूरी है कि मन्च उनके लिए हैं जब हम बोलते हैं तो इनको एक त्रेनिक दीगाई है कि आवाज जनता तक ना जानो तो जनता को बोड़ा करके रहा हुए भगवदयाल जी आप मेरे एक सवाल का जवाब दीजे मुझे ये बताईए भगवदयाल जी एक सवाल आ ये पिछ आए तेल सब्सक्राइब के चपक्राइब कुछ इनको एक्ली ब्सक्राइब कृवदय व्यूश्य का थे लिए भगवदय फैल्दो सफेघ्र वेच्ण के लगवदया जीए पनलव पनजाब में लगते हैं इमाचरिय पेस्टे-पेटिय तैस्टों राजार स्बत यह जो बिजली निगम में 154 SDO के पत पर नियुक्ति हुई है जिसमें से केवल 22.2-3 पिसदी हरियाना के युवा है यानि आप यह कहना चाहते हैं कि हरियाना के युवा अभी उस तरीके से अलिजिबल नहीं है समर्थ नहीं है यहां भी ऐसा नहीं है जो लोग युग्य से लगे उसमें उस बात को इनको इनको लेकिन वह परसेंटेज बहुत कम है मैं वहीं बात कर रही हूं युवा सशक्त हूं इसके लिए भी तो सरकार को भी कुछ कदब उठाने पड़ेंगे ना तो हम पहल कर रहे हैं और ऐसे दीरे-दीरे महूल ऐसा बनेगा ठीक है आती हूं आपके पास राइसिंग जी आपका भी रुक करूंगे एक दर्शक है जजर से जगबीर सिंग जगबीर जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी आपका दन्यवाद जो हमारा कोल आपने अटेंड किया मैडम जी ऐसा है कि यह जो अभी बटियां 22 हमारे आदमी लिए गए हैं जो और बाकी नमस्कार मैडम जी सर अपना सवाल पूछे ओ अपने टीवी के वॉल्यूम थोड़ी कम कर दो अबरा कोल अटेंड किया सर एक बार कॉल दोबारा से कनेक्ट कीजिए का आपको आवाज बहुत लेट पहुंच रही है हमारी आपका बहुत शुक्रिया आप हमारे से जुड़े रामपाल यमुना अब परदेश के युवा इस योगता नहीं रखते इसलिए फाइक परसेंट ही केवल बर्ती हुए हैं इनको शरबाणिक इस बात के लिए रख अपर्देश के यहां को यह देश दूलिया के युवाओं को के अगर उसके उपर उसके दास किसी भी परतार से आर एसे और दूसरी सिफार्फों का परमान पर साथ होता तो भी अर्याना बर्ती करते हैं क्योंकि हर्याना के मुक्यामंत्री का परतास ने का यह देश के पहार के अधिकारियों का उनके शेहेंदों का प्रतास के वा है इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल ना कीजिए प्लीज बेरोजगारी का मुद्दा हमने उठा रखा है प्रदेश से जुड़ा है और यह केवल हर्याना की समस्या नहीं है पूरे देश की समस्या हर राज्य में समस्या है इस तरीके की शब्दों का इस्तेमाल आप जो सोचते हैं जिस भी तरीके देखो हमारी सरकार नुक्रिया युक्रिता के वे देती है पर देश अत्रवार के आदार पर नहीं देती पस ठीक है दर्शक जुड़ रहे हैं उनके सवाले लेते हैं जजजर से कृष्ण सारा язवार किषिन ची स्वागत आथ आठ जी आठ गटेर, नमस्कार जी मादम जी नमस्काar जी माटम जी माएक शाथवी फेल अतमी हूँ नहीं सारा से हूँ सार टीवी का वॉल्यूम को करे लिए लिए इसा कभी निवाजु अब सरकार आई इसमा इतना जो गदर मात्या है अब तक कदे नहीं मात्या चीक आपका शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े एक और दर्शक यमुना नगर से राजन राजन जी स्वागत है आपका लुड़े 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 लगे हैं गिस्वार का शुड़े सार्वार जी उसमें से जो बच्चे लगे हैं एक साल के लुक्री के अपास पोर्स कोटे में से बच्चों को खा दिया गया है नौक ली एक साल करने के बाद कि उनके सडिव गे टीन ही है तो इसमें किसका दोश और बच्चों को दोश है विए उनको रिप्रूट में देनिंग के दी इसमाज़ सीथा ही गवर्मेंट का दोश है उनको तो वैसे मिलकी कि फालों में अनौक लिकर ली भगवत दयाल जी जवाब दीजी संपर्क उन से टूट गया फिर से जुड़ेंगे अपना सवाल वो करेंगे ग्रूप दी की भरतियों को लेकर के उनका सवाल था भगवत दयाल जी अच्छा कॉंग्रिस के जो राष्ट्रे प्रवक्ता हैं उनका कहना है कि आप लोग ना तो बेरोजगारी भट्ता दे रहे हैं ना आप लोग रोजगार दे रहे हैं देखिए हमारी सरकार जब से बनी जितनी नोकरिया निकली जाए वो ग्रूप डेव की थी चैए टीचरों की थी चैए पुलिस की थी चैए वो किसी भी तरह की थी हमारी सरकार ने मेरिट की बेस्टे नोकरियां दी पहले क्या हुता था था जी सुनोकरिया निकली 50 मुक्या प्रभी आप बिदान वर्डान सभा में विदान सभा में रही बात करोना कार्व में नहीं नहीं फुरे ब्हारत में कई यह सा काम नहीं चला है सब लोगों को युग्रता की गई हैं क्या कारण है जैसे मैंने बताया कि पीजी टी संस्कृत और इंग्लिश इनकी जो एड़र्टाइजमेंट की उसको वापिस लिया गया नए सीरेस एड़र्टाइजमेंट की गई है जिसका एकजाम 15 मार्ज को लगा गया है दोस्कोर लोग जो पार न और एकर झाले बता है शुट कि पूरे करने देजा उनकी वाहे से जिसे अखले इननकी में हुग in वहां सरकारी स्पूल में अध्यात्कों की जरूर प्रोड़ेगा और में सेस्टन सूर नहीं वालने हैं अभी सरकार उसको वापीस लएके नए सीरे से परसी करेगी और इन लोग उने पहले पारम डाले वे तो उनको शुट दी गई है लेकिन जो एक्जाम्स हुए थी अभी जो एक्जाम्स हुए जो युवा उमीद लगा करकर बैठे थे कि हम लोगों को अभी रोजगार मिलेगा इसमें उनकी क्या गलती थी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने हैं तो इसलिए बातनी सरकार का यही मावना है कि जल्दी है जल्दी की सलेक्शन हो करने के लिए और को यही मावनत्री जी की बिल्कुल नियत साफ है मैई बेस्ते नोपी लगेंगी ते वो की सीभी पार्शी कि अधिक शुट्र के लिए जोगता प्रिया जी आपका सम्मान है लेकिन भाजता के प्रवक्ते के रूप के रूप जिसता जूट हो रहे हैं उसको कि युआ विशेश पर वो जो टेजीटी हमारे जोगता प्रवक्त अभी आपका समानी से उनके साथ बड़ा ज्याए गिया अभी तो अभी हाई पोर्ट के अंदर जोविस तीन दो अजार एक्टी सारिक लगी है सरकार ने उसके पहले वहाँ जवाब देने से पहले अपने हाथ किसली क्योंकि सरकार की दूलंगुली नीती है सरकार की योगता जब सरकार ने एक्टी की विश्टा की योगता रखी है उसके बख्ष में M.T.U. रॉज्टर की उरस्टी ने 2011 में विशे विशे से कमिटी ने उसका समर्थन किया है सारी बार सामने रखी है और बार बार जब पहले कोड में स्टे किया गया है बार में डबल बैंच में गए और शरकार वहाँ पर उसका नहीं रखा इस परकार एक वरफ कोई पर याजट ने किया और अभी जब जब यहाँ पर सरकार के बख्ष तेव वकीलों को इस परकार रखना चाहीए था कि सुप्रीम कोर्ट में आप देखे कि परकार उत्रपरदेश में आन्रियादा और उत्रपरदेश की सरकार ने चेयन एजनसी को अधिकत किया है कि वह अनिवारिया है और मैं तो पूर्ण है हो सकता है कि एजनसी इस पर विशा लेकर और इन अधर्टों का सर्मर्शन कर सकते थी लेकिन सरकार की मंशा सरकार की नियद क्योंकि ब्रश्ट आच्वर में गुवी करमचारी चेयन आयोग का इक प्रोबंडा है कि लोगों को बैक आजाए युवाओ को बैका जाए और अपना पस ना देकर उससे पहले ही भर्श्ट को कैंसल कर दिया कि इस प्रकार से फूर्ट का जो प्रबंच इनका होता है उसको आगे नहीं निजाए इस जन्ता समझती है खाश करो जिवाच पड़कों पर दिश्टी में वकील हो है उसमें यहां प्रबंच में रिपलाई नहीं होता है उसमें सीजार्गूमन्ट होता है इस दूसरी बात ही है कि आप लोग चैते हैं कि जी हमारे नियत खड़ाव है एगे खड़ाब आपकी है कि आपके पीटी आई टीचर अचान लोग रिख लगे आपकी परक्रिया सु कि आप दोनों के बहुत शुक्रिया मेरे साथ सवाल आपका में जुनने के लिए तवाम सवालों के जवाब देने के लिए तो देखें बेरोजगारी जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि हर किसी राज्यका एक बहुत बड़ा मुद्धा रहती है, सरकार के लिए बड़ी चुनाथी रहती है, जाहर सी बात है कोरोना काल आया, कोविट के समय में कई लोग बेरोजगार हुए, कई लोगों की नौकरियां गई लेकिन कहीना कहीं सरकार से उमीद लगाकर के युवा अभी बैठे हैं कि सरकार उनके लिए कुछ नई प्लांस लेकर के आएगी कुछ नई भरतियां लेकर के आएगी जिसके जरीए वो अपने घर का पालन पोशन कर सकेंगे और आत्म निर्भर बन सकेंगे लेकिन फिलाल काफी भरतियां रद की जा रही है जिसके पीछे कहीना कहीं सरकार अपने कारण बताती है और कहीना कहीं विपक्ष की बात की जाए तो वो भी लगातार सरकार पर इसको लेकर की हमलावर दिखता है लेकिन बात ही है कि कुछ भी हुआ हो अतीत में अगर हम अधीत की बात करें तो पिछली सरकारों ने कुछ भी किया हो लेकिन अब जो सरकार सत्ता में है उससे देश के युवा जो है वो उमीद भी कर रहे हैं और ये responsibility accountability भी बनती है कि आखर प्रदेश के युवाओं के लिए स अब तक पहुंचाएंगे सवाल आपका में मेरे साथ अभी के लिए फराल इतना ही आप बने रही है खबर फास के साथ नमस्कार